तो आप सब कर दोस्तों आज एक फिर नहीं रेसिपी लेकिया हूं आज जो रेसिपी बनाने वाले हैं वो गर्मी में बहुत ही अच्छी लगने करने वाले हैं आपको क्यों कि गर्मी में सब को प्रॉब्लम होती है कि हम क्या बनाएं क्या खाएं तो आज जो रनाने वाली हूं मैं ओपती बडिया रेसिपी है आप इसे जरूर ट्राय करें अगर मेरी रेसिपी आपको फसंद आये तो इसे लाइक और शाय करना बिल्कुल म करने वाली हूं इसके टॉप्स जो होते हैं वो मैंने निकाल दिये हैं अब इसको मैं ऐसे ही दो पाट करूंगी इसके बीच में से कट करके यह जो ककुमर हमने कट किया है इसमें मैं नाइक से यह जो बीच में ऐसे कट मारके यह जो बीच का पाट है वो मैं इसे रीमूव करूंगी ऐसे यह जो है बीच में से ऐसे कट करके यह बीच वाला पाट जो है वो मैं निकाल देती हूं यह दिखिए साट का कुमर्ण ईसे रेड़ी कर देंगे हमने सारे हमसे बीच में से गला निद्धक कर दिया है अब इसके अंदर मुझे स्टाफिंग बॉना है यह स्टफिंग बनाएंगे इसके लिए मैं यहां पर अउन्यन ले रही हूं चॉप किये हुए अन्यन आए यह है टामाटर चॉप किये हुए आपको अगर अन्यन नहीं खाना है तो आप इसे अवोइड भी कर सकते हो यह यहां पर मैंने थ्री कलर्स की बैल पेपर लिए हैं वह मैं डाल रही हूं यहां पर यह देखे ग्रीन चीली है मैंने कट करके रखिया इसे यह मैं डाल रही हूं इसके अंदर यह है कच्चान जिसे मैंने छोटे-छोटे क्यूप्स काट लिए हैं इसके अंदर यह है चाट मसाला हलका साइस में सॉल्ट डालेंगे ज्यादा नहीं डालेंगे टेस्ट करने के बाद अगर सॉल्ट की जरूरत पड़ेगी तो हम डालेंगे इससे यह मिक्स कर लेते हैं हम सहरा इसके अंदर थोड़ा सा कोरियंडर डालेंगे और यह है क्रीन चत्नी जो थोड़ी स्वीट और सेवरी है अगर आपको स्वीट नहीं करनी है तो आप सिर्फ सेवरी भी बना सकते हो इससे मैं इसके अंदर डाल रहे हूं इसे हम मिक्स करेंगे और इसके अंदर अब मैं थोड़ा क्रंच देने के लिए यह है बुना हुआ सीन मैं डाल रहे हूं इसके अंदर और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसे हम जो हमने ककुंगर काट की रखा है हम यह स्टफिंग परेंगे ऐसे आप इसके अंदर स्टफिंग में कॉन भी डाल सकते हो मैंने यहां पे नहीं डाला है अगर आपको अच्छा लगता है तो बॉइल किया हुआ कॉन भी इसके अंदर अच्छा लगता है ऐसे ही हम अच्छे से इसे भर के रेड़ी करके रखेंगे ऐसे ही दूसरे हम भर लेते हैं कुकुम्बर सारे अगर आपको हाथों से भरना है तो भी आप भर सकते हो यह देखिए हमने दूसरा भी रेड़ी कर दिया है यह देखिए सारे कुकुमर हमने भर के रेड़ी कर दिये हैं इसके उपर मैं थोड़ी सेव डाल रही हूँ आपको स्टफिंग में जो भी अच्छा लगे आप कर सकते हो जो भी वेजेटिबल आपको अच्छा लगता है वो बनाईए स्टफिंग यह दिखिए हमने सारे कुकुमर रेड़ी कर दिये हैं इसे अब हम सव कर देते हैं कुकुमर हमने रेड़ी किया है जो हम सव करने वाले हैं इसे मैं ऐसे ही बीच से हलके हाथों से काटूंगी ऐसे हम तीन पार्ट करेंगे सारी कुकुमर और ऐसे हम इसे सव करेंगे इसके उपर हम जब सव करेंगे तो इसके उपर मैं यह हलका सा चाट मसाला फिर से स्प्रिंकल करूंगी और इसे अब हम सव करेंगे ऐसे ही सारे कुकुमर हम कट कर लेंगे देखिए सारे कुकुमर हमने सव कर दिये हैं मैं आपको इससे एक पीस सव करके भी खाके भी दिखाती हूं कि ऐसा लग रहा है बहुर्ण टेस्टी लगना है आपके आपकी अनुपों मेरे साथ जरूर शॉरक नहुंबर आाक्स सःओं खर vibes अब्स complacent कर आपको इससे कर्दराब में जरूरें छिख्व झांकि दोस्तो!